तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, वांगलिंग फिलहाल वो जो सिल्वर कॉर्प्स था उसे रिफाइन करने को देखता है। अब आगे फिलहाल ये कंपास को एक्टिवेट करता है और कंपास क्योंकि एनाहिलेशन हार्ट था बेसिकली, तो उसमें से बहुत सारे रेस्ट्रिक्शंस निकलते हैं और इस वुमेन को बांधने को देखते हैं। लेकिन ये लड़की भी इन रेस्ट्रिक्शंस को काट दे रही थी और वांगलिंग इसे अपने बॉडी से एक ब्लू लाइट निकालता है जिससे बांधने को देखता है। लड़की पीछे हटने लगती है और इसके बॉडी पर दो चेन्स बंधे हुए थे जैसा कि मैंने बताया था। फिलहाल ये अपने मुंह को खोलती है और उसमें से कैंची के समान कुछ निकलता है जो कि जो रेस्ट्रिक्शंस बन रहे थे उन्हें काटने लगता है। और फिलहाल ये पैलेस में ब्रेक थ्रू करने वाली थी, मतलब यहाँ से निकलने वाली थी। वांगलिंग को आता है गुस्सा, ये तुरंत ही एंशिएंट गॉड फर्नेस निकालता है और पोजीशन चेंज कर देता है। मतलब वांगलिंग जहाँ पर था ये वहाँ पे आ जाती है और वांगलिंग इसके जगह पे, और तुरंत ही रेस्ट्रिक्शन सब इसे बांध देते हैं। अब इसके जो शोल्डर पर एक चेन था, वांगलिंग उसे निकालने लगता है। लेकिन ये जो लाश थी, क्योंकि इसके अंदर इंटेलिजेंस था, तो ये वांगलिंग को एक नफरत से देखती है। चेन्स तो निकाल देता है बट चेन्स में भी मानो कांटे जैसे कुछ आ जाते हैं, बट वांगलिंग इन्हें भी डॉच कर लेता है। और दूसरी चीज़, अगर टच भी करता है तो वांगलिंग की बॉडी एंशिएंट गॉड की बॉडी थी, तो इसे ज़्यादा फर्क भी नहीं पड़ता है। अब इस लड़की के पीछे में भी एक चेन था, वांगलिंग उसे भी निकाल लेता है। हालांकि इस दौरान ये चीखती काफ़ी है। फिलहाल अब ये शांत हो जाती है और वांगलिंग जो सेलेस्टियल एम्परर किंगलिंग का एक स्पेल था कॉर्प्स गार्ड, उसे रिफाइन करने को सोचता है। ऐसे कॉर्प्स जो होते हैं वो पेन फील नहीं करते और अपने ओनर को हमेशा प्रोटेक्ट करते हैं। लेकिन वो मटेरियल्स इसे मिलना मुश्किल था, तो ये सोचता है कि बस मैं एक मेथड यूज़ करूंगा ताकि इसे कंट्रोल कर पाऊँ। इस दौरान समय निकल रहा था, पंद्रह दिन निकल जाते हैं। तो वांगलिंग अब बाहर भी नहीं आता क्योंकि इस मैटर में कंसंट्रेशन फुल चाहिए। वुमेन इस कंपास के ऊपर बैठी हुई थी जो कि रोटेट कर रहा था, और अब इसके थर्ड आई पर एक मार्क चमकने लगा था। जो भी इसका नफरत था वो खत्म हो जाता है, बट ये दिखने में गजब ही सुंदर थी। वांगलिंग अपना वाटर स्पिरिट पर समय निकाल रहा था, कल्टीवेशन कर रहा था, रिफाइन कर रहा था। टियानयून पर इस दौरान कुछ होता नहीं है, बस एक चीज होता है कि प्लेनेट टियानयून पर एक पावरफुल कल्टीवेटर पहुंचता है जिसका नाम था Situ Nan, और वो पिंक पैलेस का पैलेस लॉर्ड बन जाता है। लेकिन इसका जो रेपुटेशन था, यानी जो नाम था, वो अच्छा नहीं था। यहाँ पर जितनी भी कल्टीवेटर्स थी आसपास में, सबको ये हैरेस करता है, लेकिन फोर्सफुली नहीं, मतलब क्योंकि ये निर्वाणा क्लिंजर लेवल पे था तो उन्हें स्पेल्स के बहाने थोड़ा बहुत मजे भी ले लेता था। सबके नहीं, बट भाई के फॉलोअर्स काफ़ी हो चुके थे। ये कहीं भी जाता, इसके आसपास हजार फीमेल कल्टीवेटर्स होती, तो छिछोरे के रूप में अपना भाई फेमस हो चुका था। तो पिंक पैलेस को बहुत सारी फीमेल कल्टीवेटर्स ज्वाइन करने लगती है क्योंकि ये उन्हें स्पेल्स भी सिखाता था, पिल्स भी देता था। तो टियानी उन पर Situ Nan का नाम फेमस होने लगता है और इसे कुछ कानों में खबर आती है कि तीन चैन ब्रदर्स हैं और दो फीमेल उनके डिसाइपल्स हैं जो कि बहुत सही दिखती है, और उनमें से एक के पास तो वाटर स्पिरिट रूट है और दूसरी काफ़ी कोल्ड नेचर की है। अब Situ Nan को लगता है यार चलते हैं फिर वाटर स्पिरिट प्लेनेट, और कुछ अपनी फीमेल साथियों के साथ ये उस तरफ बढ़ता है।
तो एक नाव या जो भी हवा में जो तैर सके उसके ऊपर सिटू का बेड था जिस पर यह लेटा हुआ था और आसपास फीमेल कल्टीवेटर्स थी सौ के आसपास। सिटू को एक यहाँ पर मिडिल एज मैन बताता है, मतलब जो शायद इसका डिसाइपल हो सकता है, और बोलता है सीनियर सिटू वो दोनों जो है ना वो टॉप क्वालिटी के हैं, वो जाओगजू तो गजब ही सुंदर है और लिंगेर उसका तो वाटर स्पिरिट रूट है, तो उसको कल्टीवेशन फर्नेस बनाया जा सकता है। अब सिटू कहते हैं अगर ये बात सही निकले तो मैं तुम्हें सेलेस्टियल स्पेल भी दूंगा, पिल भी दूंगा, तुम चूज कर सकते हो। बंदा भी काफ़ी खुश था और ये बंदा अब सोचता है कि देखते हैं जाओगजू अब क्या करती है, बहुत ज़्यादा ही अकड़ती है ना, सीनियर सिटू के सामने ये लोग कुछ नहीं कर पाएंगे और लिंगेर भी नहीं बच पाएगी। बट सिटू को पता था कि मिडिल एज मैन का अपना मकसद है, ये समझ जाते हैं कि लगता है इसकी कोई दुश्मनी है उन दोनों से। बट सिटू को फर्क नहीं पड़ता कि वाटर स्पिरिट रूट सही है और मेरा भाई जो है वो लकड़ी का टुकड़ा है, उसको तो अभी तक कोई स्त्री मिली नहीं होगी, तो ये उसके लिए अच्छी हो सकती है, मैं उसे गिफ्ट करूंगा। वांगलिंग को इसने ढूंढने की कोशिश किया था टियानियन पर, बट इसे कुछ पता नहीं चला था। इसने सोचा था कि हेवनली फेट से एक जाता हूँ, बट वहां पर एक पावरफुल सीलिंग फोर्स पूरे एरिया को कवर करके था। किसी को नहीं समझता है कि ऐसा क्यों है वहां पे सील, पहले नहीं हुआ करता था। लेकिन इसे थोड़ा बहुत खबर मिलता है, वांगलिंग का रूमर्स पता चलता है डेमन स्पिरिट लैंड का, और जब सिटो को पता चलता है तो वो खुश होता है कि ये है ना मेरे भाई वाली बात, अगर कुछ करो तो हेवेंस को हिला के रख दो तब तो कुछ बात है। और इसे फिर पता चलता है कि सिट वांगलिंग कुछ महीने पहले टियानियन वापस आया था और ये समझ जाते हैं कि अगर वो वापस आया होगा तो तैयारी के साथ आया होगा, वो बंदा हमेशा से चौकन्ना था। तो ये सोचते हैं लेकिन फिर भी यार ये ऑलसीर के बारे में इन्हें तो पता चल ही गया था, तो क्या उसका कल्टीवेशन काफ़ी बढ़ चुका है, यानी अपने वांगलिंग का। इसीलिए सिटू फिर पिंक पैलेस में आके रहने लगते हैं और चीज़ें पता कर रहे थे, लेकिन फिलहाल इन दोनों लड़कियों को लेने जाते हैं कि वांगलिंग को गिफ्ट करेंगे। फाइनली इन्हें वाटर स्पिरिट प्लेनेट दूरी पर नजर आता है और अब सोचते हैं ये सिटू कि देखो यार मैं मतलब कितना अच्छा आदमी हूँ, कितना दयालु आदमी हूँ, लिटिल लिन के लिए मतलब महिला ढूंढने आया हूँ, और जब उसे पता चलेगा तो वो कैसे रिएक्ट करेगा। और सिटू हंसते हैं। अब सिटू का डिवाइन सेंस इस प्लेनेट पर फैलने लगता है, खास करके ये एरोगेंट भी थे और इनका जो डोमेन था वो डेमोनिक था, तो उनका पावर गजब ही लेवल का था। तीनों चैन ब्रदर्स कल्टीवेट कर रहे थे, बट अचानक से आंखें खोलते हैं, गायब होते हैं और हवा में प्रकट होते हैं। लेकिन जब प्रकट भी होते हैं तो उस पावर की वजह से इन्हें पीछे हटना पड़ता है। बिग हेड और लीजी को भी ये पावर फील होता है, और लीजी क्योंकि उसका कल्टीवेशन ज़्यादा नहीं था तो थोड़ा खून की उल्टी करता है। और बिग हेड इस दौरान वांगलिंग के पैलेस के पास प्रकट होता है और टाशान के साथ इस एरिया को प्रोटेक्ट करता है। ज़्यादातर लोग तो बेहोश हो जाते हैं। जाओगजू और लिंगेर को ज़्यादा कुछ नहीं होता है क्योंकि इनके पास प्रोटेक्शन आइटम था। अब यह डिवाइन सेंस वांगलिंग के महल की तरफ बढ़ता है, पर वांगलिंग एकदम क्रिटिकल पोजीशन पे था, इस कॉर्प्स को रिफाइन कर रहा था, और क्योंकि ये लाश निर्वाणा क्लिनजर लेवल की थी तो जो भी इससे ज़्यादा पावरफुल होगा यानी निर्वाणा शैटरर का, वही यहाँ तक पहुँच सकता था। अब इधर मास्टर हॉलोविंड भी देखते हैं और डर जाते हैं, और यहाँ पर एक आवाज़ आती है कि आज मेरा मूड सही है, नहीं तो तुम बचते नहीं, मतलब हॉलोविंड के भी फाड़ देता है अपना Situ Nan. और अब ये बोलते हैं कि एक लड़की है ना यहाँ पर वाटर स्पिरिट रूट वाली और एक जाओकजू नाम की, वो दोनों मुझे चाहिए, फिर तुम लोग बच जाओगे और तुम हाफ निर्वाणा मतलब half dead nirvana cleanser cultivator, मेरे लिए कोई खतरा नहीं हो। अब इस आवाज़ को सुनते ही चैन ब्रदर्स तो खून की उल्टी करने लगते हैं, मतलब उसका प्रेशर इतना था। अब फिलहाल तीनों भाई मिलकर के फॉर्मेशन एक्टिवेट करने लगते हैं और यहाँ पर तीन लेयर्स ऑफ लाइट बनती है। सेटो देखते कि अच्छा ये बात है और बोलते यार अब तो मजा आएगा। और सेटो अपना एक उंगली आगे बढ़ाते हैं और बोलते हैं एनहाइलेशन, एक वर्टेक्स बनता है जो कि ये जो बैरियर्स थे इन्हें तोड़ने लगता है। और ये याद करते हैं कि जब मैं पिछली बार क्लोज डोर कल्टीवेशन में गया था तो मैंने finger of death, demonic finger और अंडरवर्ल्ड फिंगर, ये तीन अटैक्स बनाए थे और इन्हें इंप्रूव कर लिया बाद में। देखो मैं इसे कैसे तोड़ता हूँ इस प्रोटेक्शन को। पलक झपकते पहला लेयर फट जाता है, ये फिर से अपनी ऑरा रिलीज करते हैं और दूसरे लेयर को काट देते हैं और बोलते हैं एनहाइलेशन चेंज। और क्योंकि ये निर्वाणा क्लेंजर कल्टीवेटर है तो नेचर से भी ओरिजिन एनर्जी को एब्जॉर्ब कर सकते थे और अपने अटैक को पावरफुल बना सकते थे। और यहाँ पर एक चीज़ हमें पता चलती है कि वांगलिंग ने वो जो सेल्फ क्रिएटेड स्पेल बनाया था वो पावर ऑफ लॉ को बिलोंग करता था, यानी शायद शी रियल्म को नहीं। सेटू का जो अटैक था जो कि वर्टेक्स के समान था, ये तीनों लेयर्स को डिस्ट्रॉय कर देता है। और सेटू की आवाज़ हंसने वाली गूंजती है कि मैं अपने भाई के लिए कॉन्कुबाइन ढूंढ रहा हूँ, तो बीच में कोई मत आना नहीं तो मरोगे। इधर तीनों चैन ब्रदर्स फिर से खून की उल्टी करते क्योंकि इन्होंने लेयर्स बनाए थे और वो टूट चुके थे। अब पिंक पैलेस की पूरी यहाँ पर लड़कियाँ आई हुई थी तो एक अलग ही खुशबू यहाँ के स्पेस में छा जाती है। और वो जो मिडिल एज मैन था ब्लू कपड़ों में, वो काफ़ी खुश था कि चैन ब्रदर्स को देख करके अब आ रहा है मजा, मतलब इशारों इशारों में। अब मास्टर यी चैन बोलते हैं Situ Nan से कि फेलो कल्टीवेटर, आपका कल्टीवेशन गजब लेवल पर है, आपका कुछ तो नाम होगा। सेटू हंसते हैं और बताते हैं कि हाँ भाई Situ Nan. और ये बोलते हैं कि आप इतने पावरफुल हो, आप हमें क्यों बोले कर रहे हो, और लिंगेर और जाओगजू वो तो बहुत बच्चियाँ हैं। अब ये बोलते हैं सेटू भाई अपने कि यार मुझे देखो लड़कियों की कमी नहीं है और मुझे तुम लोगों से फ़र्क नहीं पड़ता, बट मेरा भाई थोड़ा यंग है, ज़्यादा बूढ़ा भी नहीं है, हज़ार साल का है, बट एक चीज़ समझ लो वो बहुत हैंडसम है और तुम्हारी ये जो दो जूनियर्स हैं मेरे भाई के लिए ठीक ठाक है, तो मेरा समय वेस्ट मत करो नहीं तो फिर सब मारे जाओगे। एक आवाज़ आती है, मतलब दो लड़कियां प्रकट होती हैं और जाओगजू बोलती है कि मैं आपके साथ चलने को तैयार हूँ, बट मेरी बहन को छोड़ दो, लिंगेर को। सेटू देखते कि हाँ लड़की सुंदर तो है ये जाओगजू और बीवी बनने लायक है। अब ये लिंगेर को देखते हैं और फील कर लेते हैं, मतलब स्कैन करके कि इसके पास है वाटर स्पिरिट रूट। अब सेटूनान अपनी ऑरा फैलाते, दोनों को ट्रैप कर लेते और बोलते अब मैं इन्हें लेके जा रहा हूँ। और अब ये पीछे पलट जाते हैं, निकल ही रहते। मास्टर यी चेन का मानो दिल फट रहा था, बट इसे अपनी बेटी मानते थे लिंगीर को, और जाओगजू भी कुछ वैसे ही थे। अब ये पलटते हैं और वांगलिंग के घर की तरफ देखते हैं और फाइनली बोलते हैं ब्रदर वांग इस बार मेरी मदद कर दो बस एक बार। बट वांगलिंग अलग ही मुद्रा, मतलब अलग ही कॉन्सेंट्रेटेड था और उसका डिवाइन सेंस फैला भी नहीं था, बस उस जगह पे फोकस था। सिटुनान जा रहा था, लेकिन जब ये सुनता है ब्रदर वांग तो रुक जाता है कि यहाँ पर कोई वांग नाम से है क्या, उसका पूरा नाम क्या है। फिर सेटू बोलते हैं मैं खुद देख लेता हूँ, और उसी पैलेस की तरफ बढ़ते हैं जहाँ पर वांगलिंग था। अब बीच में हॉलो विंड को आना पड़ता है और ये सिटू से कहते हैं कि यार आपको जो चाहिए था वो मिल चुका है, तो आपको चले जाना चाहिए। बट सिटू बोलते यार अगर तू इंजर्ड नहीं होता ना तो तू थोड़ा बहुत मेरे से फाइट कर भी पाता, बट अभी तो तू मुझे ब्लॉक कर नहीं सकता है। अंडरवर्ल्ड फिंगर ये यूज करते हैं, आसमान के रंग बदलने लगते हैं, एक डेथ ऑरा फैलती है। इसमें एक लाइफ वाला भी पार्ट था जो कि सिटू इस नेचर से एब्जॉर्ब करके इस अटैक को बनाते हैं। तो इसमें यिन ऑरा तो थी और यांग ऑरा भी थी, यानी डेथ और लाइफ दोनों था। और ये हॉलो विंड की तरफ बढ़ता है। हॉलो विंड इसे काउंटर करने के लिए एक सील बनाते हैं, बट वो एक्सप्लोड कर जाता है। और जो सिटू का अटैक था अंडरवर्ल्ड चेंज, मतलब इसका ये ऑरा चेंज कर देते हैं। ये अभी भी हॉलो विंड की तरफ बढ़ता है और सिटू अब उस वांगलिंग के पैलेस की तरफ बढ़ने लगते हैं। टाशान और बिग हेड बीच में आना चाहते थे, बस सिटू अपना ऐसा हाथ घुमाते हैं और दोनों दूर फेंक दिए जाते हैं। बट फिर भी टाशान एक पंच मारता है, सिटू अवाक हो जाते हैं, यार ये सही चीज़ है। बट फिर भी टाशान को फेंक देते हैं और ये बोलते हैं यार ये तो अलग ही हो गया कि इस बंदे का एक निर्वाणा क्लेंजर, एक निर्वाणा स्क्रायर और एक पपेट जो कि बॉडी काफ़ी पावरफुल है, उसे गार्ड कर रहा है। मैं इस बंदे वांग से मिलना चाहूंगा। अब सिटू पैलेस के हजार फीट वाले एरिया में जाते हैं और देखकर हैरान थे। डिवाइन सेंस इनका फैला था, लेकिन अब सामने से देखना, मतलब इस एरिया में आकर के, और अचानक से यहाँ पर बहुत सारे रेस्ट्रिक्शंस एक्टिवेट हो जाते हैं। Situ Nan पीछे भागने लगते हैं कि यार इतने सारे रेस्ट्रिक्शंस। अब सिटू एक वॉर्टेक्स बनाते हैं जो कि रोटेट करता है और इन रेस्ट्रिक्शंस को काटने लगता है। और अंदर से एक फीमेल वॉइस आती है जिसकी जो चीखने की आवाज़ थी वो अलग ही थी। दरवाजा खुलता है और ये सिल्वर वुमेन सिटू पर अटैक कर देती है। अब सिटू अपने हाथ को आगे बढ़ाते हैं और एक अटैक यूज करते हैं, सेलेस्टियल एंट्रापमेंट फिंगर। अब ये फिंगर का जो अटैक था वो ऐसा एक सर्कुलर फॉर्म लेता है और इस फीमेल कॉर्प्स की तरफ बढ़ता है, इसे ट्रैप कर देता है और इसमें छल्ले बनते जाते हैं, सर्कल्स। पर ये वुमेन भी सिंपल नहीं थी, इसके मुंह से वही कैंची निकलती है जो इन्हें काटने लगती है। सिटू बोलते यार ये क्या चीज़ है, बट फिर भी सिटू के पास समय था तो अब ये पैलेस के अंदर जाते हैं और यहाँ पर mountain tremble finger attack use करते हैं। अब यहाँ पर एक बड़ा सा पहाड़ प्रकट होता है जिसमें हेवेंस की ऑरा थी। पावर बढ़ते जाता है, अंदर से भी एक हंसने की आवाज आती है और एक ऑरा बाहर निकलती है। दोनों फोर्सेस एक दूसरे से टकराते हैं और पूरा पैलेस फट फुट जाता है। Situ Nan शॉक्ड थे और हजार फीट पीछे हटते हैं और इनका हाथ थोड़ा सा नम पड़ जाता है और ये बोलते हैं यार ये कैसा स्पेल है, बेसिकली ये बॉडी का पावर था, इसने मुझे पीछे हटने पे मजबूर कर दिया, ये बच्चा इतना स्ट्रांग कैसे बन गया। बट सिटू काफ़ी एक्साइटेड थे, हंसते हैं और वांगलिंग को बोलते हैं कि माउंटेन ट्रैवल मैंने खुद से बनाया है, मतलब इसे कॉम्प्रीहेंड किया है, इसे टेस्ट करता हूँ आज। और सिटू इसमें यहाँ पर बहुत सारे माउंटेन सोल्स को भी जो इस एरिया में होंगे उन्हें मर्ज कर देते हैं। वांगलिंग भी इसे देखता है तो थोड़ा हैरान था और ये फिर से एक पंच मारता है। अब कोलिजन होता है तो एक अलग ही आवाज आती है। सिटू हंसते पीछे चले जाते हैं, बट काफी खुश थे। एक तारीफ का भाव आता है इनको वांगलिंग के लिए और ये बोलते हैं कि तुम्हें मैंने शायद सौ दो सौ साल से नहीं देखा, लेकिन तुमने आज मुझे सरप्राइज कर दिया। वांगलिंग भी पीछे हटना पड़ता है उस कोलिजन की वजह से। ये भी हंसता है और हंस के कहता है कि लगता है तुम्हें एक दो बार क्लोज डोर कल्टीवेशन में जाना पड़ गया। तो दोनों भाई मिल चुके थे।
Situ Nan पहले जैसा ही था, एरोगेंट, कम दोस्त। अब इधर चैन ब्रदर कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि वांगलिंग और सिटू यहाँ से निकल जाते हैं और थोड़ी दूर जाते हैं। हॉलोविंड की नज़र फिलहाल उस लाश पे पड़ती है जो बाहर निकल के आई थी और सिटू के स्पेल को भी काट चुकी थी। और वांगलिंग उसी पहाड़ पर जाता है जहां पर इसने संडर्ड नाइट को सीखा था और यहाँ पर ये वाइन लेके बैठते हैं और इनका डिस्कशन होता है। और सिटू बताते हैं कि यार मैंने ये सुना कि ऑल हेवन और अलायंस में वॉर चल रहा है जब मैं प्लेनेट फेंगलुआन पे था, और तुम्हारा नाम भी सुना मैंने, मास्टर डेमन जूमो। वांगलिंग बोलता है यार बस थोड़ा लकी था। और ये भी बोलते हैं कि यार तुम्हारा कल्टीवेशन थोड़ा स्ट्रेंज है, तुम निर्वाणा स्क्रायर के मिड के पीक पर हो, लेकिन तुम निर्वाणा क्लींजर अर्ली फेज को भी काउंटर कर पा रहे हो। और सीटू जैसा बंदा जो कि निर्वाणा क्लींजर में भी है तो बहुत टैलेंटेड है, मतलब इस टैलेंट के मामले में सीटू का कोई जवाब ही नहीं है। अगर Situ Nan जैसा बंदा शॉक्ड हो रहा है तो बात तो थी वांगलिंग में। सीटू को पुराने दिन याद आते हैं जब ये हेवन डिफाइंग बीड के अंदर थे, वांगलिंग से मिले थे, जिस बच्चे ने अपने माँ बाप को खो दिया और धीरे धीरे बड़ा हो गया। सीटू ने इसको एक बार बचाया था और बहुत बार गाइड भी किया था। सीटू को याद आता है और वांगलिंग को भी कि वांगलिंग जब सीटू उधर दूर चला गया था तो वांगलिंग ने बोला था कि मैं या तो अपने पेरेंट्स को इज्जत देता हूँ या तो फिर सीटू को देता हूँ, बाकी मैं हेवेंस वेवेंस घंटा किसी की इज्जत नहीं करता। और बिना सीटू की मदद के न तो वांगलिंग की कंडेंसेशन पहुंचता, न तो फाउंडेशन, न तो कोर, मतलब आगे जाना इसका मुश्किल था। और सीटू के तो स्पेल थे अंडरवर्ल्ड फिंगर वगैरह, जिसकी मदद से वांगलिंग प्लेनेट टियानयून पर फाइट कर पाया था। और हेवन डिफाइंग बीड अगर सीटू के अंदर लालच होता तो वो वांगलिंग से ले लेता, वांगलिंग उतना पावरफुल था भी नहीं, बट सीटू ने इसे गिफ्ट में दे दिया था। तो पुरानी मेमोरीज ताज़ा हो जाती है। दोनों मस्त वाइन पी रहे थे और सीटू बताते यार फेंगलुआन पे मैं बहुत डिसएडवांटेज में था, मुझे तुम्हारी याद आई, हम जाएंगे एक दिन वहां पर और उनको निपटा के आएंगे। वांगलिंग भी हाँ में सर हिलाता है। रात तक ये पूरा वाइन पीते रहते हैं और सीटू बताते हैं यार मैं फेंगलुआन पे मजे कर रहा था, लेकिन वो लेडीज, और तुम्हें तो पता है मुझे कल्टीवेशन वगैरह में उतना इंटरेस्ट नहीं है, वो मेरे पीछे पड़ गई थी, मुझे मजबूरी में क्लोज डोर कल्टीवेशन में जाना पड़ा। चूहे की तरह मैं भाग रहा था एक प्लेनेट से दूसरे प्लेनेट। सीटू काफ़ी गुस्से में थे और बताते कि जब मैं क्लोज डोर कल्टीवेशन से निकला तो फेंगलुआन पे दोबारा गया था, लेकिन वो बहुत सारे हैं और उनके पीछे पीछे भी कुछ हेल्पर्स हैं और मुझे एक बड़ा लॉस हुआ। वांगलिंग समझ जाता है, ये सीटू के हाथ को पकड़ता है और नब्ज जब चेक करता है तो इसका चेहरा बदल जाता है और ये बोलता है कि ये कैसा पॉइजन है कि तुम भी अपने कल्टीवेशन के हिसाब से इसे अपनी बॉडी से बाहर नहीं निकाल पाए। सीटू वाइन पी रहे थे और बोलते यार ये फेंगलुआन की लेडीज, उन्हें कहाँ से पॉइजन मिल गया मुझे भी नहीं पता, मैंने रिकॉर्ड्स चेक किए, इस पॉइजन का नाम है सेवेंथ हेवन, मतलब तीन दिन और तीन रात तुम खत्म। मुझे लगा मैं तो मर जाऊंगा। ये सेलेस्टियल रियल्म से निकाला हुआ शायद पॉइजन है, मतलब शुरुआत के तीन दिन तुम इल्यूजन में रहोगे और आखिरी में तुम्हारा मेंटल पावर खत्म होते जाएगा, तुम दर्द के मारे सातवें दिन तुम्हारा सोल खत्म हो जाएगा। पर वांगलिंग कहता फिर तुम मतलब जिंदा कैसे हो? और कल्टीवेशन भी इसका गया नहीं था। सिटू स्माइल करते हैं और इस दौरान दूसरा वाइन का जग खोलते हैं और बताते यार तुम्हें तो पता मैं थोड़ा होशियार हूँ, तो मैं एक अलग तरीके से इस पॉइजन को रजिस्ट कर पाया। मैंने एक फीमेल कल्टीवेटर को यूज़ किया अपने कल्टीवेशन फर्नेस के रूप में, क्योंकि अगर आप कल्टीवेशन पेयर बना लेते हो तो इस पॉइजन को सप्रेस कर सकते हो। वांगलिंगा पूछता है कि क्या फेंगलुआन पर निर्वाणा शैटर लेवल के कल्टीवेटर्स हैं क्या? सिटो बताते हैं नहीं, ज़्यादातर निर्वाणा क्लिनजर में मिड फेज है, लेकिन बात ऐसी है यार कि निर्वाणा क्लिनजर मिड फेज में भी बहुत सारे हैं, टोटल दस पकड़ लो। वांगलिंग बोलता है वो तो करना ही पड़ेगा, रिवेंज तो लेना पड़ेगा, पहले हम तुम्हारे पॉइजन को देखते हैं कि कैसे निकाल सकते हैं। सिटू बताते हैं कि उसके उन लोगों के पास जहर तो था बट उसका काट क्या है नहीं पता है, जितना मुझे पता चला कि वो रेन सेलेस्टियल रियल में हो सकता है, तो मैं वहाँ जाऊँगा जब वो खोलेगा तो। और सिटू बताते हैं कि इस पॉइजन को रेन सेलेस्टियल रियल्म वालों ने रिफाइन किया था। वांगलिंग को याद आता है कि इसके पास तो लेडी किंग शुआंग की बॉडी है और वो रेन सेलेस्टियल रियल्म की सेलेस्टियल लॉर्ड थी। और सबसे बड़ी बात कि सेलेस्टियल एम्परर किंग लिंग जो कि उनके फादर हैं वो बहुत पावरफुल है, तो हमें रेन सेलेस्टियल रियल्म जाना भी नहीं पड़ेगा। अगर हम डेमन स्पिरिट लैंड जाते हैं जहाँ कि मैं जाने वाला हूँ तो तुम्हारा काम हो सकता है। सेटू खुश हो जाते हैं कि मैं भी चलूँगा फिर। और वांगलिंग एक चीज़ और कहता है कि फेंगलुआन वाले वो तो बचेंगे नहीं। अब पीते पीते Situ Nan कहते हैं कहीं तुम तुम्हें आत्मज्ञान तो नहीं हो गया, मतलब यहाँ पर दो सुंदर लड़कियाँ। वांगलिंग बोलता है अरे भाई वैसी बात नहीं है, अगर तुम ऐसा कह रहे हो। सिटू बोलते हैं कि ये लड़कियों की वजह से तुम नहीं आए हो तो मैं तो मान नहीं सकता, मैं तो इन लड़कियों को तुम्हारे लिए लेने आया था ताकि तुम्हें दे सकूं, वैसे भी अब तुम जवान हो चुके हो। वांगलिंग बोलता है यार गजब आदमी हो तुम। और वांगलिंग को पुरानी चीज़ें याद आती हैं जैसे ली मुआन, लियू में वगैरह। और वांगलिंग को इतना डाउट था कि लियू में शायद मरी नहीं है, इसका एक अपना इंट्यूशन था, सिक्स सेंस। और सिटू भी वांगलिंग की आंखों में वो दर्द देख सकते थे, खास करके इन्हें वांगलिंग और ली मुआन का तो पता था, इसीलिए वांगलिंग के लिए एक फर्नेस ढूंढ रहे थे, एक लड़की ढूंढ रहे थे जो कि उसके साथ रहे तो वांगलिंग की उदासी शायद खत्म हो जाए। और ज़्यादा दर्द तो इसे लियू में ने दिया था वांग पिंग की वजह से। और वांगलिंग डिस्कशन में बताता है कि यार तेरह सौ साल हो गए मुझे कल्टीवेट करते हुए, मैंने बहुत सारी चीज़ें खोई हैं और अब तो अकेले रहने की आदत हो गई है। वांगलिंग के शब्द को सुनकर सेटू भी थोड़े से निराश हो जाते, मतलब उदास हो जाते। और वांगलिंग बताता है कि तुम्हें पता नहीं होगा सेटू, बट एक्सीडेंटली लियू में प्रेग्नेंट हो जाती है मेरी वजह से, लेकिन उसने जो बच्चा था उसके सोल को तड़पाया और मजबूर किया कि वो बंदा मेरे से बदला ले। और ये ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि भाई मैंने कल्टीवेशन शुरू किया, अगर नहीं करता तो ना तो मेरे माँ बाप मरते, ना तो ये सब चीज़ें होती। सेटू फिर से एक वाइन का जग वांगलिंग को पकड़ाते हैं और वांगलिंग बोलता है यार एक और बड़ी बुरी बात है कि हम कल्टीवेटर्स नशे में नहीं जाते। सेटू हंसते कि रुको मैं तुम्हें कुछ पिलाता हूँ, ये सेलेस्टियल रियल्म का वाइन था, इसे पी करके कल्टीवेटर भी नशे में चले जाते। अब वांगलिंग नशे में आ जाता है तो इसे बचपन के वो जो कविताएं रहती वो याद आती हैं, ये सेटू को सुनाता है और ये सेटू को बताता है कि मेरा एक बेटा था लेकिन तुम उससे मिल नहीं पाओगे, उसका नाम था वांग पिंग और मैं उसे कल्टीवेट नहीं करने दिया। चलो ठीक है, एक बात थी कि वो कल्टीवेट नहीं कर पाता, लेकिन अगर कर भी पाता तो भी मैं करने नहीं देता, मैं नहीं चाहता कि कोई मेरे जैसा बने।
फिलहाल वांगलिंग नशे में था। और गाइस एक चीज़ पूछना था, कमेंट्स में बताना, ड्रैगन प्रिंस युवान मतलब कौन से दिन में रिलीज होता है, ताकि मैं उसे उसी दिन डाल पाऊँ। अब आगे समय निकलता है और सिटू को इस प्लेनेट पर आए हुए दो महीने निकल चुके थे। वहीं हेवनली फेट सेक्ट उसके फॉर्मेशन को हटा दिया जाता है। सभी लोगों को समझ में आ जाता है कि लगता है अब डेमन स्पिरिट लैंड खुलने वाला है और एक अनाउंसमेंट भी हो जाता है कि दस दिन में डेमन स्पिरिट लैंड खुलेगा। और ज़्यादातर लोगों को डाउट था, डेमन स्पिरिट लैंड में एक सीक्रेट केव है, गुफा है, जिसके अंदर शायद सेलेस्टियल एम्परर किंग लिन हो सकते हैं। यह डाउट था, कोई कंफर्म नहीं था। कहा ऐसा भी जाता है कि जो चारों सेलेस्टियल रियल्म थे उनमें सबसे पावरफुल जो एम्परर थे वो सेलेस्टियल एम्परर किंग लिन ही थे। इसीलिए ऑलसीर वगैरह भी इधर अट्रैक्टेड थे, क्योंकि शायद वो थर्ड लेवल के कल्टीवेटर थे। और आप खुद सोच के देखो, सेलेस्टियल रियल्म कोलैप्स हुआ था, फिर भी वो मरे नहीं थे, तो मतलब कितने पावरफुल होंगे। लेकिन सीरियसली इंजर्ड थे और ऑलसीर वगैरह वगैरह को कंफर्म था कि अभी तक किंग लिन रिकवर नहीं हुए, क्योंकि ये लोग कई बार डेमन स्पिरिट लैंड जा चुके थे और ये दस दिन भी बहुत जल्दी निकल जाते हैं। डेमन स्पिरिट लैंड का जहाँ पर एंट्री गेट था वहाँ पर बहुत सारे लोग अब इकट्ठा होने लगते हैं। ऑलसीर भी पहुँच चुके थे और ऑलसीर आज के दिन एक ट्राइडेंट लेके आए थे, जो कि इनका पावरफुल वेपन माना जाता है, जो इसे रेयरली यूज करते हैं। धीरे धीरे यहाँ पर बाकी लोग भी आते जाते हैं। फिर से वो मिडिल एज वुमेन आती है, जिनके साथ में उनके चार डिसाइपल्स भी थे और इन्हीं ने वांगलिंग को इनवाइट भी किया था, अगर आपको याद हो। और जो उसमें से पिंक ड्रेस जिसने पहना था, लिंग टियानो को लगा था कि शायद वो बंदी मतलब ब्रिलियंट वॉइड की सेंट्रेस हो सकती है। ज़्यादातर जो लोग आते हैं वो निर्वाणा स्क्रायर लेवल पे थे। इस दौरान गोल्डन लाइट चमकता है और एक चालीस साल का बंदा यहाँ पर बाहर आता है। इसने पर्पल रोब पहना था और इसके पर शोल्डर पर यानी कंधों पर वो तीन आंखों वाला पक्षी बैठा हुआ था। ऑल सिर इसे देखकर थोड़े से चिंतित हो जाते हैं और ये बंदा स्माइल करता है कि ऑल सिर बहुत समय हो गया मिले नहीं। अब ऑल सिर भी बुलाते हैं इन्हें एल्डर सन कह के। इन्हें भी इन्विटेशन गया था तो ये इसलिए आए थे। और ये किसी और बंदे का नाम लेते हैं जिसे सुन करके लिंग टियानो काफ़ी खुश थे। इधर डेमन स्पिरिट लैंड के अंदर दिखाया जाता है, जिसके अंदर में एक सोल रिफाइनिंग ट्राइब था। अगर आपको याद होगा तो ये वांगलिंग ने बनाया था। और फिलहाल ये स्काई डेमन कंट्री से बैटल लड़ रहे थे फायर डेमन कंट्री वाले। इनके ट्राइब हेड थे ओयांग हुआ, जिनके पास 99 बहुत बड़े बड़े फ्लैग्स थे। फायर डेमन कंट्री पर स्काई डेमन कंट्री लगभग अधिकार कर चुका था। और इस दौरान आर्मी के बीच में दस लोग एक बड़ी से स्टैचू लेकर आ रहे थे। इस इंसान को कोई नहीं भूला था, इसके बारे में बहुत कथाएं चलती थी और यह सोल रिफाइनिंग ट्राइब का प्रतीक था, जिसे ये अपना एंसेस्टर भी कहते थे, इसकी पूजा करते थे। बट ये लोग बोलते थे कि एंसेस्टर चले तो गए, बट हमें विश्वास है कि वो एक दिन लौट के आएंगे, वो हमें भूले नहीं होंगे। तो स्टोरी यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं फिर कल एक नए Video के साथ।